एक राज में एक राजा था जो बहुत दुष्ट था उसकी दुष्टता से सारी प्रजा उससे काफी डरती थी राजा का एक हाथ एक पैर और एक आँख नहीं थी जिसकी वज़े से वे काफी डरावना लगता था राजा की उम्र हो चली थी इसलिए उसने सोचा अब मुझे अपने बेटे को राजा बना देना चाहिए पर उससे पहले राजा ने अपनी एक बड़ी सी तस्वीर बनवा कर उसे महल में लगाने की बात सोची जिससे राजा के मरने के बाद भी लोग उसे ना भूले राजा ने इस बात का एलान पूरे राजे में करवा दिया और अपने राजे की सबसे बड़ी और अच्छे माहिर चित्रकारों को बुलाया और कहा जो मेरी सबसे बहतर तस्वीर बनाएगा उसे मैं इतनी दौलत दूँगा कि उसकी कई पुष्टें भी उस दौलत को खर्च नहीं कर पाएंगी साथ में राजा ने यह भी कहा जो कोई मेरी सुन्दर तस्वीर नहीं बना पाएगा उसे मौद की सजा दी जाएगी मौद का नाम सुनते ही सारे चित्रकार डर गए और किसी की हिम्मत नहीं हुई राजा की तस्वीर बना सके क्योंकि बत्सूरत राजा की सुन्दर तस्वीर बनाना मुश्किल था उपर से मौत की सजा का डर बड़ी बड़ी चित्रकारों ने तस्वीर बनाने से मना कर दिया लेकिन वही एक छोटी से चित्रकार ने सोचा यही सही मौका है अपना हुनर दिखाने का अपने आपको सफल बनाने का ऐसा मौका बार-बार नहीं मिलेगा उस चित्रकार ने कुछ दिनों में राजा की एक तस्वीर बनाई जिसे देखकर राजा बहुत खुश हुआ और बाकी सभी चित्रकार देखते रह गए कि ऐसा क्या है इस तस्वीर में जिसने पतसूरत राजा को खुबसूरत बना दिया सभी हैरान परिशान थे उस चित्रकार ने राजा की तस्वीर दिमाग लगा कर कुछ इस प्रकार बनाई राजा खोड़े पर शिकार कर नहीं है जिसकी वज़े से उनकी एक आँख बंध है और उनका तूटा हुआ हाथ और पैर घोड़े की दूसरी ओर है जिससे दोनों छुपे हुए है चित्रकार की इस महनत और आत्मे विश्वास ने उसे नाम, शोहरत और धीर सारा धन प्राप्त करवाया दोस्तों इस कहानी के अन्य चित्रकारों की तरह लोग खराब सिच्वेशन में दिमाग लगाने की जगे पीछे हट जाते हैं और कुछ बहतर पाने का मौका गवा देते हैं समय हमें कई मौके देता है बस हमें उसे पहचान कर सही दिशा में काम करने की जरूरत है सफलता की रा कोई मखमल का कालिम नहीं है जिस पर चलने में मज़ा आए यह तो पत्रीले काटो भरा रास्ता है जिस पर चलना आसान नहीं है तई परिस्थितिया डराएंगी आपको जुकाने, तोड़ने की कोशिश करेंगी पर अगर आपका ध्यान केवल अपने लक्षी पर है तो बाकी परेशानियां पौनी लगने लगेंगी अगर वह छोटा चित्रकार वृत्यों के भैसे चित्र बनाने का प्रयास ही न करता तो उसके हाथ से भी यह सुनहरा अफसर निकल जाता दोस्तों वो कहते हैं न कि रात जितनी काली होती है सवेरा उतना ही सुनहरा होता है कई बार हम बहुत कोशिश करते हैं पर सफल न हो पाने की कारण एक और प्रयास नहीं करते जबकि क्या पता सिर्फ एक कदम की दूरी पर ही आपका उच्वल भविश आपका इंतजार कर रहा हो अमेरिका की 500 से अधिक अमीर लोग ये दावा करते हैं कि उन्हें सफलता उस वक्त मिली जिस वक्त वे लगबग हार ही चुके थी लेकिन उन्होंने हिम्मत करके एक और कदम आगे बढ़ाया और उन्हें अपनी जीवन की सबसे बड़ी सफलता मिली जीवन में अफसरों की कमी नहीं है जरूरत है उन्हें खूजने की जब खूजबून द्रिष्टी से आसपास देखेंगे तो कुछ करने का अफसर जरूर दिखाई देगा बस उस अफसर में अपना बेस्ट दे उस अफसर को एक चैलेंज की तरह ले और तब तक लगे रहें जब तक सफलता आपकी मुठी में नहीं होती मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए सीखते रहें सिखाते रहें थैंक यू फॉर वाचिंग